तो भाई लोग फाइनली तुम्हारे भाई ने shahrukh khan की मच अवेटेड फिल्म jawan देख ली है और shahrukh khan के हर अपकमिंग प्रोजेक्ट की तरह इस प्रोजेक्ट की एंटिसिपेशन भी बहुत ज्यादा थी। टीजर से लेकर ट्रेलर तक हर एक प्रमोशनल मटेरियल ऑडियंस के साथ राइट नोट पर स्ट्राइक किया और इस मूवी की एडवांस बुकिंग के भारी नंबर्स देखकर हेटर्स की बोलती तो वैसे ही बंद हो गई थी। और अब मूवी देखने के बाद मैं एक बात तो क्लियरली कह सकता हूं कि जितना बवाल इस मूवी ने रिलीज से पहले एडवांस बुकिंग में किया है, उससे ज्यादा बवाल ये मूवी रिलीज के बाद बॉक्स ऑफिस पर मचाने वाली है। atlee और srk का ये कोलैबोरेशन एक एक्सेलरेटिंग रोलर कोस्टर राइड है टू से द लीस्ट। और इसीलिए आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं jawan का no spoiler review और मैं बताऊंगा तुम्हें कि व्हाट्स गुड इन इट। तो without further ado let's get started. SRK stellar performance. अब भाई लोग किसी भी बारे में बात करने से पहले मैं इस मूवी के लीड एक्टर हम सबके चहीते किंग खान shahrukh khan के बारे में बात करना चाहूंगा। कुछ टाइम पहले आस्क srk सेशन में srk ने एक ट्वीट में लिखा था कि he left a piece of him in Jawan movie और अब ये मूवी देखने के बाद मैं ये कह सकता हूं कि वो बिल्कुल सच बोल रहे थे, क्योंकि इस मूवी का मेन यूएसपी ही shahrukh khan हिमसेल्फ है। As a srk fan myself मैं हमेशा से चाहता था कि शाहरुख सर को उस चार्म, करिश्मा और मासीनेस के साथ बड़े पर्दे पर प्रेजेंट किया जाए। एंड थैंक्स टू atlee, क्योंकि उनकी वजह से करोड़ों srk फैंस की ये ख्वाहिश आज पूरी हो सकी है। क्योंकि जिस तरह थ्रू आउट द फिल्म उन्होंने अपने आप को कैरी किया है वो srk फैंस के लिए किसी ट्रीट से कम नहीं होगा। और srk को तो कहा ही द किंग ऑफ रोमांस जाता है और दीपिका और srk के पेयर को तो कई बार बड़े पर्दे पर हम लोग देख चुके हैं। But I was quite amazed that how good Nayanthara and SRK look together on the big screen. और ये बात तो हम सब जानते हैं कि srk कितने कमाल के एक्टर हैं और यहां पर atlee ने सिर्फ मास पर ना फोकस रखते हुए srk की एक्टिंग से भी भरपूर काम लिया है। मूवी में कई ऐसे इमोशनल सीन्स हैं जो आपके साथ ग्राउंड लेवल पर कनेक्ट कर जाते हैं और मासी सीन्स ऐसे जो कि आपको गूज बम्प्स गारंटीड देंगे। और ये मूवी ऑल एंड ऑल एक shahrukh khan शो है। और ये बात मैं अपनी पिछली वीडियो में भी कर चुका हूं कि जब एक यंग डायरेक्टर एक वेटरन एक्टर के साथ काम करता है तो कैरेक्टर्स और फाइनल प्रोडक्ट ऐसे ही निखर कर आता है, क्योंकि वो यंग डायरेक्टर उस एक मूवी के साथ साथ अपने सारे फैन बॉय मोमेंट्स पूरे कर रहा होता है, जिसकी अभी हम लोगों ने एक रीसेंट एग्जांपल देखी है जेलर की शक्ल में, अ मेनेसिंग विलन। अब देखो, एक हीरो तभी बड़े पर्दे पर निखर कर आता है जब उसके सामने विलन तगड़ा हो, और यहाँ पर atlee ने विजय सेतुपति के काली की शक्ल में srk के सामने एक परफेक्ट विलन को प्लेस किया है। और जब दो ब्रिलियंट एक्टर्स और इतने बड़े स्टार्स रिस्पेक्टिवली जो कि एक दूसरे के लिए म्यूचुअल रिस्पेक्ट शेयर करते हो, वो जब बड़े पर्दे पर आमने सामने आते हैं तो फ्रेम में जान आ जाती है। और atlee की फिल्म मेकिंग में एक खास बात यह भी है कि he knows how to portray menacing characters on big screen and Kali is no different. He is an out and out maniac जिसको अपने एक्शंस के रिएक्शंस पर कोई परवाह नहीं है, बस उसको अपने मकसद पूरे करने हैं और वो तुम्हारे सामने तुम्हारी दुनिया तबाह कर देगा और हंसते हंसते बस एक ही बात कहेगा।
Let's make a deal.
और SRK और विजय सेतुपति जैसी दो फोर्सेस का jawan movie में कोलाइड करना, भाई ये एक ट्रीट से कम नहीं था, मैं सच बता रहा हूं तुम लोगों को। बीजीएम ऑफ द मूवी। अब आजकल के टाइम में BGM also plays a very pivotal role in a movie, और हम अभी रिसेंट टाइम्स में कई सारी मूवीज में ऐसा देख चुके हैं कि एक अच्छा बैकग्राउंड ट्रैक पूरी मूवी को किस तरह से एलिवेट करके सीन्स को मेमोरेबल बना देता है, जो कि व्यूअर्स के दिल और दिमाग में गड़े जाते हैं। और यहाँ पर अनिरुद्ध ने अपना फ्रंट फुट आगे रखकर फुल थ्रॉटल पर खेला है, क्योंकि उनका दिया हुआ बीजीएम और राजा कुमारी का वो रैप पोर्शन पूरी मूवी में आपको कई जगह पर सुनने को मिलेगा और वो प्रॉपर एलिवेशन प्रोवाइड करता है इस मूवी को throughout its run time. Action sequences. अब हमें यह बात पहले ही पता थी कि jawan movie का one of the major USP उसका एक्शन होने वाला है, and my god Atlee has berserked on that part. Jawan movie in real terms एक एक्शन एक्स्ट्रावेगेंजा है। मुझे पर्सनली jawan का एक्शन पठान से भी ज्यादा अच्छा लगा है एंड jawan movie में काफी क्रिएटिवली और grand scale action set pieces हैं जिनको बहुत ही अच्छे तरीके से पुल ऑफ किया गया है, जो कि व्यूअर्स को अमेज करने के अंदर बिल्कुल भी अपना मार्क मिस नहीं करते। विजुअल ट्रीट। अब jawan movie का बजट अप्रोक्सीमेटली 300 करोड़ बताया जा रहा है, जो कि पूरे तरीके से जस्टिफाई करती है ये मूवी, क्योंकि ये मूवी काफी ज्यादा विजुअली अपीलिंग है। वीएफएक्स का काम रेड चिलीज ने संभाला है, तो टेक्निकल ब्रिलियंस तो मूवी में मौजूद है। अब ये एक no spoiler review है, इसीलिए मैं डिटेल तो नहीं बता सकता, लेकिन कुछ ऐसे सीक्वेंसेस हैं मूवी में जो बहुत ही ज्यादा स्टनिंग और मेस्मराइजिंग है, which provides a well needed depth to the movie visually as well. The conclusion. अब भाई लोग, जो आप jawan movie से एक्सपेक्ट करते हो, ये मूवी आपको पूरे तरीके से वही परोसती है, क्योंकि एंटरटेनमेंट आपको भर भर कर मिलेगा इस मूवी में। पूरी कास्ट का काम बहुत ज्यादा अच्छा था और atlee अपनी पूरी फॉर्म में नजर आए यहाँ पे। जो उनका रूटीन फिल्म मेकिंग स्टाइल है अपने स्टोरी के नैरेटिव में डिफरेंट सोशल इश्यूज को एड्रेस करने का, उससे वो नहीं हटे यहाँ पर भी, लेकिन उन्होंने यहाँ पर srk के चार्म और करिश्मा को पूरे तरीके से इस्तेमाल करके अपलिफ्ट किया है अपनी मूवी को और एनहेंस की है jawan द मूवी की वॉचिंग क्वालिटी। तो ऑल इन ऑल भाइयों, जाओ जाकर देखो, एंजॉय करो। जितने भी srk के फैंस हो जाकर मूवी देखो, क्योंकि ये तुम लोगों के लिए स्पेशली एक ट्रीट होने वाली है। एडवांस बुकिंग तो धमाकेदार हो ही गई है इस मूवी की, क्योंकि जिस थिएटर में मैं मूवी देखने गया था first day first show housefull हो रखा था और लकीली मैंने टिकट बुक करा ली थी, क्योंकि बाकी पूरे दिन के शोज भी एडवांस में ही हाउसफुल हो रखे थे। तो उससे तुम इस मूवी की हाइप का और srk के क्रेज का अंदाजा लगा ही सकते हो। तो यार आज के लिए बस इतना ही। मुझे नीचे कमेंट्स में जरूर बताना कि तुम्हें कैसी लगी jawan movie और तुम्हारी क्या राय है इस मूवी के बारे में। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं तुम्हें पता चल जाए। और मैं मिलूंगा तुमसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए।
Hasta la vista, baby.